नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बबीता। आप देख रहे हैं अपना प्यारा YouTube channel Nature's Beauty. Friends, आज मैं लेके आई हूं आपके सामने एक नया प्लांट जिसका नाम है snake plant. यहाँ दोस्तों, snake plant एक बहुत ही खूबसूरत लगने वाला, दिखने वाला प्लांट है और ये ऑक्सीजन गिविंग प्लांट भी है। आज हम जानेंगे कि हम इसकी कैसे केयर करें, कैसे हम इसे अपने घर में लगा करके रखें, इसे हम इंडोर या आउटडोर कैसे रख सकते हैं, कैसे हम इसे एक से अनेक प्लांट बना सकते हैं, इसके बारे में आज हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स, snake plant की बहुत सी वैरायटीज होती है, इसमें लगभग साठ से सत्तर वैरायटी आती है। मेरे पास अभी इसकी लगभग मेरे पास दो वैरायटी इसकी अवेलेबल है। ये देख रहे हैं, एक ये ग्रीन में है, इसका पत्ता पूरा ग्रीन है नीचे से लेके ऊपर तक। और ये आप एक गमले में देख रहे हैं जो ये पूरी तरह से ग्रीन नहीं है, इसके साइड साइड में हल्का हल्का देखिए येलो दिख रहा है, तो ये येलो में है और ये पूरी तरह से ग्रीन में है। ये जो आप देख रहे हैं, मैंने इसको इसी पत्ते से तैयार किया है। आप ऐसे कट करेंगे इसको, पत्ते को कट करके आप अगर मिट्टी में इसे ग्रो कर देते हैं तो उसमें से जो भी बेबी plants आएंगे वो इसी तरह के ग्रीन निकलेंगे। और अगर आप इसे पूरी तरह से जड़ से निकाल करके और उसे दो पार्ट में डिवाइड करके और फिर आप उसे मिट्टी में ग्रो करते हैं तो उसमें से जो plants आएंगे वो आपको इस तरह से येलो लीफ वाले मिलेंगे। तो फ्रेंड, इसके बहुत से तरीके हैं लगाने को। आप चाहें तो इसे जड़ के साथ भी ग्रो कर सकते हैं नर्सरी से लाके, तो वो आपको जड़ से जो लगाएंगे उसमें से भी नए नए बेबी plants आते रहते हैं। अगर आप इसे एक प्लांट ग्रो करते हैं गमले में तो उसमें से कई सारे बेबी plants निकल आते हैं और आपका गमला देखने में पूरी तरह से भर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप अगर चाहें तो इसे पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं। पत्ता से ग्रो करने पे ये होता है कि आप इस तरह से जो पीला है वैसा नहीं निकल पाएगा, आपको इस तरह से ग्रीन ग्रीन प्लांट मिलेगा snake plant का। ये एक नया वैरायटी बन के आएगा बाहर, पर देखने में ये भी बहुत खूबसूरत लगता है। दोनों एक अलग अलग वैरायटी के हो जाएंगे और दोनों ही प्लांट हमारे घर को खूबसूरत बनाते हैं। ये एक indoor plant है फ्रेंड, आप इसे घर में लगाकर घर की शोभा भी बढ़ा सकते हैं। और दूसरी बात है कि हमारे घर में जितने भी विषाक्त टॉक्सिक वायु होते हैं उसे ये अपने भीतर एब्जॉर्ब कर लेता है और हमें ऑक्सीजन प्रदान करता है। ऑक्सीजन गिविंग प्लांट है ये snake plant, तो इसे ज़रूर हमें अपने घर में लगाना चाहिए फ्रेंड। और आप इसे चाहें तो पूरी तरह से घर में रख सकते हैं इंडोर, लेकिन आप बीच बीच में महीने में दो या तीन बार इसे ला के आप बाहर धूप में शिफ्ट कर दें। कम से कम एक दो दिन तक इसे धूप लगने दें, क्योंकि पौधा चाहे कितना भी इंडोर हो उसे हवा और रोशनी धूप की थोड़ी बहुत तो रिक्वायरमेंट होती ही है।
एक और चीज़ है फ्रेंड कि इसमें आप इसे अगर एक्सेस वाटर दे देते हैं तो ये भीतर से रूट रॉट होने लगता है, इसकी जड़ें सड़ने और गलने लगती है। वैसे तो इस प्लांट में ज़्यादा कोई रोग नहीं लगते, फंगस नहीं लगते, लेकिन पानी अगर इसमें ज़्यादा हमने डाल दिया, ओवर वाटरिंग अगर हो गई गलती से, तो फिर इसके जड़ गलने लगती हैं, पत्तियां इसकी लटकने लगती हैं, गिरने लगती हैं। तो इस बात का हमें खास ध्यान रखना होगा कि हम इसको ज़्यादा वाटरिंग, एक्सेस वाटर ना दें। विंटर सीजन में फ्रेंड इसे पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन अगर प्लांट आपका बहुत बड़ा है, जैसे आप मेरा देख रहे हैं प्लांट काफ़ी बड़ा हो चुका है, काफ़ी लंबा है, काफ़ी गमले में पॉट में एकदम भरा हुआ है, घना है, तो अब इसे पानी थोड़ा देना होगा। आप देखें इसके गमले की मिट्टी को चेक करें, गमले की मिट्टी लगभग डेढ़ दो इंच तक अगर सूख गई है, टॉप लेयर उसका अगर डेढ़ दो इंच तक सूख गया है, तभी आप उसमें पानी दें। और अगर आप देख रहे हैं कि ऊपर की मिट्टी इसकी गीली है तो उसमें आप पानी नहीं दें, क्योंकि ज़्यादा पानी हो जाएगा तो फिर पौधा आपका ख़राब हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि ये सक्यूलेंट प्लांट है तो पता भी नहीं चलेगा कि नीचे ख़राब हो रहा है क्या, लेकिन ऊपर से इसकी पत्तियां गलने लगती हैं, लटकने लगती हैं। आप देख रहे हैं मेरा ये प्लांट जो है काफ़ी घना हो चुका है, भर चुका है। लगभग ये मेरे पास पाँच साल से पड़ा हुआ है और इसमें कोई भी खराबी, कोई भी रोग आज तक नहीं लगा है। मैं इसके लिए कुछ खास फर्टिलाइजर नहीं डालती हूँ, बस इसमें मैंने थोड़ा सा पुराने गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट का यूज किया है। इसके मिट्टी की हम बात करें फ्रेंड, तो मिट्टी बनाने के लिए हमें ज़्यादा बहुत कुछ नहीं करना पड़ता है। एक पार्ट आप मिट्टी का गार्डन, नॉर्मल गार्डन सॉइल ले लें, एक पार्ट आप इसमें सैंड रख लें और एक पार्ट आप इसमें कंपोस्ट रख लें, जो आपके पास अवेलेबल हो, काउडंग कंपोस्ट या फिर वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। और उसे मिक्स करके और थोड़ा सा उसमें अगर आपके पास अवेलेबल हो नीम की खली, तो थोड़ा सा आप उसमें नीम की खली भी मिला लें और आप उसे मिक्स करके इस प्लांट को उसमें ग्रो करें। बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है ये प्लांट। फ्रेंड्स, एक और चीज़ का आप ध्यान रखें कि इस प्लांट को आप जब भी वाटरिंग करें तो आप पानी इसके जड़ों में दें, इस पत्ते पे पानी आप ना डालें। कोशिश करें इस पत्ते को ना भिगाएं, क्योंकि पत्ते पे अगर पानी पड़ता है, अगर गर्मी का दिन है, समर सीजन है, तब तो फिर कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इतनी हार्ड गर्मी होती है कि पत्ते अपने आप नेचुरली सूख जाते हैं। पर अगर विंटर सीजन है तो इसमें पानी पत्ते में रह जाता है और इस वजह से इस पत्ते में फंगस लग जाता है। मेरे भी प्लांट में ये एक पत्ता है जिसमें कि पानी मैंने इसे ऊपर से डाल दिया था, उसमें हल्का हल्का काला स्पॉट्स की तरह आ गया है फ्रेंड्स। तो इसलिए आप इस चीज़ को खास ध्यान रखें कि जब भी आप वाटरिंग करें तो आप इसके पत्ते पर वाटरिंग ना करें।
फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आप अपने snake plant की केयर करेंगे तो सालों साल ये प्लांट आपके साथ चलेंगे। इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है फ्रेंड, आराम से दस से पंद्रह साल ये प्लांट आपके साथ बने रहेंगे आपके घर में। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि मैं कटिंग, इसको कटिंग से कैसे ग्रो करते हैं इसके बारे में वीडियो मैं आपके साथ बनाऊं, शेयर करूं, तो इसके लिए आप कमेंट में ज़रूर लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं कि कैसे हम इसे कटिंग से, इस पत्ते को लीफ से कटिंग से कैसे ग्रो करें। फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो में हम नए प्लांट के साथ फिर मिलेंगे आपके साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.